हरे Krishna. आज से हम श्रीमद् Bhagwad Gita के चौदहवें अध्याय को पढ़ेंगे। इस अध्याय का नाम है गुण त्रय विभाग योग। आइए आज इसके पहले और दूसरे श्लोकों को पढ़ें। पहले श्लोक का स्वर से गायन करते हैं। श्री भगवानुवाच परम भूयः प्रवक्ष्यामि ज्ञानानां ज्ञानमुत्तमं यज्ञात्वा मुनयः सर्वे परां सिद्धिमितो गताः। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। श्री भगवानुवाच, श्री भगवान ने कहा, परम भूयः प्रवक्ष्यामि, परम फिर कहूँगा, ज्ञानानां ज्ञानमुत्तमम्, समस्त ज्ञानों में ज्ञानम उत्तमम यानी ज्ञान को अति उत्तम। परम भूयः प्रवक्ष्यामि ज्ञानानां ज्ञानमुत्तमम्। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। यज्ञात्वा मुनयः सर्वे, यत् ज्ञात्वा यानी जिसे जानकर, मुनिजन समस्त, परां सिद्धिमितो गताः, परम सिद्धिम इतः यानी सिद्धि को इस संसार से प्राप्त हो गए हैं। यज्ञात्वा मुनयः सर्वे परां सिद्धिमितो गताः। तो इस श्लोक का अर्थ हुआ, श्री भगवान ने कहा, सब ज्ञानों में अति उत्तम और श्रेष्ठ ज्ञान को मैं फिर कहूँगा, जिसको जानकर सब मुनिजन इस संसार से मुक्त होकर परम गति को प्राप्त हो गए हैं। आइए अब दूसरे श्लोक का स्वर से गायन करें। इदं ज्ञानमुपाश्रित्य मम साधर्म्यमागताः सर्गेऽपि नोपजायन्ते प्रलये न व्यथन्ति च। आइए अब इसका शब्दार्थ देखते हैं। इदं ज्ञानमुपाश्रित्य, इस ज्ञानम उपाश्रित्य यानी ज्ञान को आश्रय करके, मम साधर्म्यमागताः मेरे साधर्म्यम आगताः यानी स्वरूप को प्राप्त हुए पुरुष। इदं ज्ञानमुपाश्रित्य मम साधर्म्यमागताः। आइए अब अगली पंक्ति पे चलते हैं। सर्गेऽपि नोपजायन्ते, सर्गे अपि न उपजायन्ते यानी सृष्टि में भी नहीं उत्पन्न होते हैं। प्रलये न व्यथन्ति च, प्रलय काल में नहीं व्यथित होते हैं। और सर्गेऽपि नोपजायन्ते ते प्रलये न व्यथन्ति च। तो इस श्लोक का अर्थ हुआ, इस ज्ञान का आश्रय लेकर जो मनुष्य मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं, वे महासर्ग या सृष्टि के प्रारंभ में पैदा नहीं होते तथा प्रलय के समय व्यथित नहीं होते।